Alright, next question. Question says a sphere is rolled on a rough horizontal surface. ठीक है, uh, it gradually slows down and stops. सवाल है force of friction tries to, तो हमें बताना है force of friction जो होगा उसकी टेंडेंसी क्या है इस पर्टिकुलर सिनेरियो में। पहला है, uh, decrease the linear velocity, दूसरा है इंक्रीज द angular velocity, तीसरा है इंक्रीज द linear momentum और चौथा ऑप्शन है डिक्रीज द angular velocity. अच्छा कॉन्सेप्चुअल सवाल है, इसको समझना। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये आपका एक टायर है, लेट अस से इसको यहाँ बना लेते हैं, ये आपका एक टायर है और ये आपका टायर है और ये आपका एक रफ हॉरिजॉन्टल सरफेस पे ट्रांसलेट और रोटेट दोनों कर रहा है। तो ये आपकी, अ, सेंटर ऑफ मास की या सेंटर की आपकी वेलोसिटी v इस डायरेक्शन में, और ये साथ के साथ ऐसे ओमेगा से, अ, रोटेट भी कर रहा है। नाउ इसको ऐसे समझना कि ये जो पॉइंट है और ये पॉइंट है, इन दोनों को यहाँ पे बच्चे से सेपरेटली कंसिडर करते हैं। तो से फॉर एग्जांपल इस पॉइंट को मैंने मान लो P कह दिया और ये पॉइंट आपका Q है, ये आपकी रफ सरफेस है। तो हमेशा आपने कोई बात पता है कि फ्रिक्शन की जो डायरेक्शन होती है that is always opposite to the relative motion. तो अगर इस P पॉइंट की बात करेंगे तो जो प्योर रोलिंग मोशन है यहाँ पे इस वक्त ये बात हम थ्योरी में कर चुके हैं कि इस टाइम पे ये अगर प्योर रोलिंग है तो ये P और Q दोनों एक दूसरे के रेस्पेक्ट पे रेस्ट पे होंगे, बिकॉज, uh, P पॉइंट की एक वेलोसिटी इधर आएगी V और एक वेलोसिटी R ओमेगा इस डायरेक्शन में आएगी रोटेशन की वजह से, और अगर प्योर रोलिंग है तो इन दोनों की वैल्यू बराबर होगी। तो उस सिनेरियो में यह आपका पार्टिकल रेस्ट पे होगा और फ्रिक्शन जो है आपका स्टैटिक फ्रिक्शन यहाँ पे अप्लाई हो रहा होगा। ना इस P पॉइंट की टेंडेंसी जो है अगर यहाँ पे देखोगे तो ये वाला पार्टिकल आपका ऐसे जा रहा है, ठीक है। और इस केस में जो फ्रिक्शन की डायरेक्शन होएगी तो फ्रिक्शन क्योंकि ये सिस्टम आपका आगे मूव कर रहा है और यहाँ पे रिटार्डेशन हो रहा है। अगर यहाँ पे देखोगे कि अगर आपका प्योर रोलिंग का केस है तो प्योर रोलिंग के केस में इस पार्टिकल की टेंडेंसी पीछे जाने की होती और फ्रिक्शन आपका आगे की डायरेक्शन में लग रहा होता, वो आगे लेके जाता। लेकिन यहाँ पे क्योंकि रिटार्डेशन हो रहा है तो उस केस में आपका फ्रिक्शन की डायरेक्शन ये पीछे की तरफ आ जाएगी। तो आपका फ्रिक्शन का डायरेक्शन क्योंकि यहाँ पे रिटार्डेशन वाला केस है इसलिए पीछे की डायरेक्शन में आ गया। नाउ ये आपकी अगर फ्रिक्शन की डायरेक्शन हो गई, यह आपकी वेलोसिटी है, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फ्रिक्शन को और वेलोसिटी को अगर इन दोनों की कहानी करें तो क्योंकि वेलोसिटी की मान लो आई कैप डायरेक्शन है, फ्रिक्शन की मान लो माइनस आई कैप डायरेक्शन आई, उस सिनेरियो में आपका फ्रिक्शन की टेंडेंसी वेलोसिटी की वैल्यू कम करने की है। हेंस आपका डिक्रीज द लीनियर, अ, अ, जो पहला स्टेटमेंट है decrease the linear velocity, that would be the right statement. अब इस केस में जो फ्रिक्शन है वो फ्रिक्शन आपका, अ, पीछे की डायरेक्शन में लग रहा है और इस फ्रिक्शन का जो टॉर्क आएगा, टॉर्क ऑफ फ्रिक्शन, वो आपका सेम ओमेगा की डायरेक्शन में है। वो आपका ओमेगा को इस वक्त यहाँ पे टेक्निकली हम कहेंगे कि ओमेगा को इंक्रीज करने की कोशिश करेगा क्योंकि दोनों की डायरेक्शन आपकी क्लॉकवाइज है। यहाँ पे जो आपका इसका टॉर्क आएगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होने की वजह से इसको इंक्रीज करेगा। हेंस आपका ऑप्शन बी जो है that will all be, uh, that will also be a true statement.
ऑप्शन सी कहता है increase the linear momentum. Now ये आपका स्टेटमेंट सही नहीं होएगा बिकॉज आपका लीनियर मोमेंटम एम वी, अ, इस डायरेक्शन में होएगा, फ्रिक्शन अपोजिट डायरेक्शन में, तो it will actually try to decrease the linear momentum, uh, decrease angular velocity. ये ऑप्शन भी सही नहीं है। तो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं आपकी दो स्टेटमेंट ए एंड बी वो करेक्ट स्टेटमेंट है, एंड ऑप्शन 1 जो है A and B that would be the right answer for this particular problem. I hope ये चीज़ आपको समझ में आई।